नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं मिस्तुरानी आज हम बनाना सीखेंगे खीर खीर बनाने के लिए हमें जिन अज़्जा की ज़रुरत है उनमें शामिल है एक किलो दूद, छे टेबल स्पून चीनी, छे टेबल स्पून चावल, एक इलाइची, वन टी स्पून केवडा, पिसा हुआ खोपरा टू टेबल स्पून, बदाम टू टेबल स्पून, पिस्ता टू टू टेबल स्पून तरकीब सबसे पहले चावल को आधी खंटे के लिए पानी में भीगो दें और फिर दूद में लाइशी अबालने जब दूद उबर जाए तो चावलों का पानी निकाल दें और पिर चावल दूद में डालने पांच मिनट के लिए बांचा चलाते रहें इसके इस अधकर 35 मिनट के लिए दम पर पकने के लिए छोड़ दें इसके बाद इसे लिकड़ी के चमच से अच्छी तरह घो हुट लें और पिर इसमे चीनी और जिदार डाल कर मजीद 10 मिनट तक पकने टेकर रखदें फिर इसे एक बॉल में निकालकर इस पे बदाम, पिस्ते और पिसा हुआ खोपरा छड़क दें और कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए रख दें आपकी मदेदार खीर तैयार है इन्जाय करें ये थी हमारी आज की रेसिपी अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए